आज हमने एक बार फिर मौके पे चौका मारते हुए SBI Card में यहाँ पे बाइंग करी है लगभग 1020 के लेवल पे, जब यहाँ पे Carlyle group यहाँ पे शेयर सेल कर रहा था, अच्छा खासा गिरावट देखा गया था शेयर में। अगर आप मेरे diamond membership के मेंबर हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिला होगा। मॉर्निंग में मार्केट खुलते ही हमने इमीडिएटली वहाँ पे बाइंग करी थी लगभग एक हज़ार बीस इक्कीस पे, वो भी मैं आपसे अपना लाइव पोर्टफोलियो शेयर करूँगा। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो हमारी टीम का कॉन्टैक्ट नंबर नीचे दिया गया है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। वन डबल नाइन जो सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट के साथ इसका प्राइस था उसको अभी चेंज करके हमने फाइव डबल नाइन किया, यानी अब कोई डिस्काउंट आपको नहीं मिल रहा है। यूट्यूब में मैंने ऑलरेडी मेल डाला हुआ है, ये ज्वाइन बटन पे मेंबरशिप प्राइस कभी भी चेंज हो जाएगा। अगर आपको ज्वाइन करना हो मेंबरशिप तो नीचे कमेंट करके या आप नीचे हमारी टीम का कॉन्टैक्ट नंबर है, व्हाट्सएप भी आप कर सकते हैं। कमिंग टू द टॉपिक, अगर मैं यहाँ पे मैनेजमेंट की सैलरी की बात करता हूँ तो मैनेजमेंट की सैलरी काफ़ी कम है, only approx five crore out of company act की जो सीलिंग है लगभग वन थर्टी करोड़, एक सौ तीस करोड़ में से केवल पाँच करोड़ की सैलरी दिखाता है कि मैनेजमेंट को कितना ट्रस्ट है अपनी कंपनी के परफॉर्मेंस पे, अपने कंपनी के ग्रोथ पे। आज Carlyle group ने यहाँ पे 3.4% स्टेक अपना सेल किया है SBI Card में, जो कि देखा जाए 32 मिलियन शेयर्स, 32 मिलियन शेयर्स का मतलब मोर देन तीन करोड़ बीस लाख, तीन करोड़ बीस लाख शेयर यहाँ पे एक अच्छा खासा इक्विटी यहाँ पे हैंड चेंज हुआ है, लगभग साढ़े तीन परसेंट स्टेक टोटल इनके मार्केट कैप का एक हज़ार इक्कीस से एक हज़ार बहत्तर के प्राइस पर, और हमारी बाइंग भी एग्जैक्ट एक हज़ार इक्कीस के लेवल पे ही है। हालांकि इसके बाद ये एक हज़ार बारह तेरह तक गया था, अगर वो एक हज़ार दो तीन के आसपास आता तो हम उसमें दोबारा से एंटर करते। इससे पहले हमने एक हज़ार साठ या एक हज़ार पचास के आसपास ख़रीदा था, वापस से हमें डिस्काउंट मिला, हमने ख़रीदा है। और इससे पहले हमने जब ग्यारह सौ के आसपास था वहाँ पे सेलिंग करके वापस से डिस्काउंट में इसको ख़रीदा है। इसके अलावा भी आज हमने चार शेयर में बाइंग करी है। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन करके आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ हमने बाइंग करी है। और आज ही की बात करें तो आज हमारी बाइंग पे लगभग तीन से चार परसेंट का रिटर्न हमें मिल रहा था भगवान की दुआ से। अब मैं आपको अपना पोर्टफोलियो दिखा देता हूँ जो इसमें मैंने आज बाइंग करी है। आप देख सकते हैं मार्केट खुलते ही सवा नौ बजे एक हज़ार इक्कीस, एक हज़ार बाईस पे हमने बाइंग करी है नौ बज के सत्रह मिनट पे। इसके बाद एक ही परसेंट की गिरावट हुई थी, अगर दो परसेंट तक की गिरावट होती तो हम अपना दूसरा इंस्टॉलमेंट भी इसमें लगाते। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जब मार्केट में गिरावट होती है तो उसके पीछे कोई ना कोई नेगेटिव न्यूज़ ज़रूर होता है। जैसे अभी इन्होंने प्रॉफिट बुकिंग करी है, कोई भी एस इन्वेस्टर हो, प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर हो, उनको जैसे ही प्रॉफिट मिलेगा अच्छा खासा जो उनका टारगेट होता है पचास परसेंट, सौ परसेंट या दो सौ परसेंट का, वो वहाँ पे अपना इक्विटी सेल करते ही है। तो ऐसा कोई नेगेटिव न्यूज़ अगर, अगर हमें मिलता है कि कोई अपना सेल करके जा रहा है शेयर, कोई बहुत बड़ा ग्रुप लगभग साढ़े तीन परसेंट का जो होल्ड करता है कंपनी में इक्विटी, तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो कंपनी ख़राब हो गई है। जब तक कोई हमें नेगेटिव न्यूज़ यहाँ पे नहीं मिलेगा तब तक हमें शेयर में डिस्काउंट देखने को नहीं मिलता है। हमारा वहाँ पे साइकोलॉजिकल स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। जैसे शेयर में गिरावट हो अच्छे शेयर को हमें एक्यूमुलेट करना चाहिए, हमें गिरावट से डरना नहीं चाहिए। हमें ये नहीं, नहीं सोचना चाहिए कि ये क्या पता साढ़े नौ सौ ना चला जाए, क्या पता नौ सौ ना चला जाए। अगर ऐसा हम सोचेंगे तो हम सोचते ही रह जाएंगे, वो एक हज़ार या एक हज़ार बीस से वापस ऊपर चला जाएगा, जैसा सेम SBI Card में हुआ है, जो क्लोजिंग इसने एक हज़ार सत्तर पे ही दी है।
वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार विजिट कर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। ये वीडियो एक्चुअली मैंने कल ही बना दी थी, यानी 21 सितंबर को, आज मैं पोस्ट कर रहा हूँ 22 सितंबर को। एक चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखिए, stock market में एंटर करने से पहले stock market को समझना ज़रूरी है।